Today's topic of discussion is MCQs revision of inflammation. General pathology के MCQs को स्टार्ट करने वाले हैं आज हम। तो हम यहाँ पे एक हेडिंग दे देते हैं general pathology और general pathology के अंदर हम inflammation को स्टार्ट करने वाले हैं। inflammation को रिवाइज़ करेंगे MCQs से। जिस तरह अगर आपने प्रीवियस जो सेकंड ईयर की videos देखी होगी, इसमें भी हम MCQs वगैरह सॉल्व करते थे और इसी MCQ से पूरा का पूरा चैप्टर रिवाइज़ कर लेते थे। तो अगर आपने inflammation को रिवाइज़ करना है मेरे साथ तो आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छी और हेल्पफुल होगी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको आपने लाइक करना है और चैनल पर नहीं हो तो ज़रूर उसको सब्सक्राइब करना है। स्टार्ट करते हैं नंबर वन MCQ को। तो नंबर वन MCQ के अंदर क्या बात की गई है कि नंबर वन MCQ के अंदर कहता है कि I eleven year old child falls and cut his hand, जिसकी वजह से उसका वुंड इन्फेक्टेड हो गया है। इन्फेक्टेड वुंड के अंदर बैक्टीरिया जमा होना शुरू हो गई, inflammation होना शुरू हो गई है। तो वो कहते हैं कि inflammation के अंदर कौन से सेल होते हैं जो बैक्टीरिया को रिमूव करते होते हैं। पहली बात कि बैक्टीरिया एक्सटेंड कर चुका है एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स के अंदर अराउंड कैपिलरीज। अगर आपको inflammation के सेल्स का पता है तो inflammation के अंदर जो एक्यूट inflammation होती है उसके अंदर न्यूट्रोफिल आते होते हैं, जबकि दूसरे जो सेल आते होते हैं हमारे जो एक्यूट के अंदर न्यूट्रोफिल और क्रॉनिक के अंदर आपको मोनोसाइट मैक्रोफेज का रोल होता होता है, ठीक है। अब वन बाय वन इनके सेल को देख लेते हैं। अब जो यहाँ पे पहले बात की है कि जो बैक्टीरिया को रिमूव करना है, फेगोसाइटोसिस करनी है, तो फेगोसाइटोसिस के लिए जो फेवरेट सेल होते हैं वो होते हैं हमारे मैक्रोफेजेस होते हैं। तो इसका जवाब क्या होगा? मैक्रोफेजेस होगा, क्योंकि मैक्रोफेजेस ही inflammation के अंदर इन्वॉल्व होते हैं। हाँ, ये क्रॉनिक के अंदर आते हैं, एक्यूट के अंदर नहीं आते। एक्यूट के अंदर आपको न्यूट्रोफिल्स वगैरह देखने को मिलते हैं। तो एक्यूट और क्रॉनिक में क्या फ़र्क होता है? एक्यूट का ऑनसेट काफ़ी ज़्यादा फास्ट होता है, क्रॉनिक का काफ़ी स्लो होता है। एक्यूट का ऑनसेट मिनट्स या आवर्स में होता है, जबकि क्रॉनिक का थोड़ा स्लो होता है, डेज होता है। देखो ना, अगर पहले उसको चोट लगी है, हैंड को कट किया है, फिर इसके बाद जो ज़ख्म हुआ है उसकी इन्फेक्शन हो गई है, ओके, वुंड की इन्फेक्शन हो गई है, तो ये प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा स्लो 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 है। तो स्लो के लिए आपने वर्ड यूज़ करना है क्रॉनिक inflammation का। एक्यूट के अंदर न्यूट्रोफिल आते हैं, जबकि क्रॉनिक के अंदर मोनोसाइट्स आते हैं, मैक्रोफेजेस आते हैं और लिम्फोसाइट्स भी आते होते हैं। अभी मैं लिम्फोसाइट का समझाता हूँ। जो टिश्यू इंजरी होती है एक्यूट के अंदर माइल्ड होती है और सेल्फ लिमिटेड होती है, लेकिन यहाँ पर जो इंजरी है वो प्रोलोंग कर गई है। देखो बैक्टीरिया एक्सटेंड कर गया जिसकी वजह से इन्फेक्शन पस बनना शुरू हो गई है। तो क्रॉनिक inflammation सीवियर और प्रोग्रेसिव होती है। क्रॉनिक के अंदर आपको लोकल और सिस्टमिक साइन नहीं देखने को मिलते, एक्यूट के अंदर आपको लोकल सिस्टमिक साइन देखने को मिलते हैं। लोकल साइन पाँच होते हैं, आपको पाँच आने चाहिए। कौन कौन से लोकल साइन आते हैं जो inflammation के अंदर इन्वॉल्व होते हैं? रेडनेस जिसको रूबर बोलते हैं, स्वेलिंग जिसको ट्यूमर बोलते हैं। मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ inflammation के लोकल साइन क्या क्या है। काफ़ी ज़्यादा मोटा आ रहा है, पहले मैं इसको ठीक कर लूँ, थिकनेस कम कर लेते हैं, कुछ ज़्यादा ही ज़ीरो पे आ गया।
अबे नीचे आ जा, चलो इतने में काफ़ी है। तो किसमें लोकल साइन के अंदर आपको ट्यूमर देखने को मिलता है, ट्यूमर है जिसको बोलते हैं, ट्यूमर को स्वेलिंग बोलते हैं, रेडनेस है जिसको बोलते हैं र्यूबर, तो ट्यूमर, र्यूबर और इसके बाद कैलर जिसको हीट बोलते हैं, डॉलर जिसको बोलते हैं पेन, जिस पेन डॉलर की वजह से पेन होता है, और लास्ट है फंक्शियोलेजिया, लॉस ऑफ फंक्शन। ये इन्फ्लेमेशन के लोकल साइन होते हैं। जबकि इन्फ्लेमेशन के सिस्टमिक साइन कौन कौन से होते हैं? इन्फ्लेमेशन के जो सिस्टमिक साइन होते हैं जो आपको ओवरऑल पूरी बॉडी पे देखने को मिलते हैं, उसमें आपने वर्ड यूज़ करना है ल्यूकोसाइटोसिस का। कौन सा वर्ड यूज़ करना है आपने? ल्यूकोसाइटोसिस का। ये इन्फ्लेमेशन के सिस्टमिक साइन में आता है, ठीक है। तो कौन कौन से आते हैं इन्फ्लेमेशन के सिस्टमिक साइन में? पहला फीवर होता है, फीवर आपके बॉडी टेम्परेचर एलिवेट हो जाएगा, एक से लेकर चार से ज़्यादा हो सकता है, ठीक हो गया, इतना ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ सकता होता है। टेम्परेचर क्यों बढ़ता होता है? क्योंकि पायरोजन प्रोड्यूस होते हैं, वो हम बाद में देख लेंगे। दूसरा, आपको इन्फ्लेमेशन के सिस्टेमिक साइन के अंदर एक्यूट फेज प्रोटीन का लेवल ज़्यादा देखने को मिलता है। एक्यूट फेज प्रोटीन लीवर के अंदर बनती होती है, ठीक हो गया, और acute phase protein inflammatory stimulus की वजह से बनती है और ये इन्फ्लेमेशन को काउंटरेक्ट करती है। नंबर थ्री है ल्यूकोसाइटोसिस है, ठीक हो गया, इन्फ्लेमेशन की वजह से डब्ल्यूबीसी की प्रोडक्शन ज़्यादा होना शुरू हो जाती है। दूसरी मैनिफेस्टेशन क्या होती है जो एक्यूट फेज रिस्पॉन्स की होती है कि आपका जो पल्स और बीपी दोनों के दोनों ज़्यादा हो जाते हैं, स्वेटिंग कम से कम हो जाती है। क्यों? क्योंकि ब्लड फ्लो आपका क्यूटेनियस सर्कुलेशन से डीप सर्कुलेशन की तरफ चला जाता है, ठीक हो गया। इसके बाद लास्ट वाला है कि अगर सीवियर सेप्सिस के अंदर आपको जो leuco cytokines, tumour necrosis factor alpha और इंटरल्यूकिन का लेवल ज़्यादा देखने को मिलता है, तो उसकी वजह से आपको डिसेमिनेटेड इंट्रावैस्कुलर कोagulation देखने को मिल सकती है, हाइपोटेंसिव शॉक देखने को मिल सकता है, सेप्टिक शॉक देखने को मिल सकता है, ठीक हो गया। तो ये इन्फ्लेमेशन की सिस्टेमिक और लोकल साइन थे। तो यहाँ पर देख लेते हैं जो हमने, जो हमारा बेस्ट आंसर है वो है मैक्रोफेज। जो मैक्रोफेज होते हैं टिश्यू के अंदर वो डिराइव्ड होते हैं हमारे किससे डिराइव्ड होते हैं? हमारे मोनोसाइट से डिराइव्ड होते हैं ब्लड के अंदर, और ये फैगोसाइटिक सेल है जो बहुत सारे स्टिमुलस को रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, रिस्पॉन्ड करते हैं। बाकी सारे जो सेल है ना वो फैगोसाइट नहीं है सिवाय मैक्रोफेज के। मैक्रोफेज फेगोसाइटोसिस कर सकता है, बाकी कोई भी नहीं कर सकता। बी सेल करता क्या है? बी सेल प्लाज्मा सेल में डिवाइड हो जाएगा, डिफ्रेंशिएट हो जाएगा, डिफ्रेंशिएट होने के बाद एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करना शुरू कर देगा। फाइब्रोब्लास्ट ने क्या करना? फाइब्रोब्लास्ट ने कोलाजन प्रोड्यूस करना है, कोलाजन आने आगे हीलिंग वगैरह में इन्वॉल्व होना है, रिपेयर वगैरह में इन्वॉल्व होना है। इसके बाद जो मास्ट सेल्स है, मास्ट सेल्स तो इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस के अंदर इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है, होते हैं, ठीक है। जो टी लिम्फोसाइट है ये भी क्रॉनिक के अंदर आते हैं, लेकिन ये टी लिम्फोसाइट फैगोसाइटोसिस नहीं करते होते, सिर्फ मैक्रोफेजेस ही फैगोसाइटोसिस करते होते हैं। और आपको पता है कि मैक्रोफेजेस भी तकरीबन दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं एम वन और दूसरे होते हैं एम टू। अब वो किस तरह से मोनोसाइट मैक्रोफेज में कन्वर्ट होगा, तो वे कुछ साइटोकाइंस होते हैं, जैसे अगर माइक्रोबियल प्रोडक्ट होती है, ठीक है, टोल लाइक रिसेप्टर लाइगेंड्स हैं, तो वहाँ से इंटरफेरॉन गैमा है। अगर इंटरफेरॉन गैमा होगा तो उसकी वजह से एम वन मैक्रोफेजिस की डिफ्रेंसिएशन होगी, जबकि अगर इंटरल्यूकिन थर्टीन है और इंटरल्यूकिन फोर है, इंटरल्यूकिन फोर है, इंटरल्यूकिन थर्टीन है, मेरी राइटिंग बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो इंटरल्यूकिन फोर और थर्टीन की वजह से एम टू मैक्रोफेजिस आ जाते हैं। एम टू मैक्रोफेजिस ने ग्रोथ फैक्टर प्रोड्यूस करने हैं, tumour tube transforming growth factor beta, interleukin ten transforming growth factor beta, जिन्होंने एंटी inflammation करवानी है, inflammation को कंट्रोल करना है, इसके साथ टिश्यू को रिपेयर और फिब्रोसिस प्रोवाइड करनी है, जबकि एम वन मैक्रोफेजिस ने inflammation और फैगोसाइटोसिस में पार्ट लेना है। जो inflammation वाले साइटोकाइन है वो पहला, बारहवां और तेईसवां, इसको किस तरह से आपने याद रखना है, बारहवां पहला नंबर वन, फिर आपने नंबर वन के साथ ये डाल देना है वन टू बारह, और एक और दो को प्लस कर दो तो कितना बन जाएगा, तीन बन जाएगा, तो दो तीन वन टू थ्री वाला फार्मूला याद रखना है आपने inflammation के अंदर। इंटरल्यूकिन वन फिर एक ऐड कर देना आपने, सॉरी टू ऐड कर देना तो बन जाएगा ट्वेल्व, फिर आपने थ्री ऐड कर देना तो बन जाएगा ट्वेंटी थ्री, तो वन ट्वेल्व ट्वेंटी थ्री इसमें आते हैं inflammation के अंदर, और कीमोकाइंस भी inflammation के अंदर आते हैं। तो I think पहला आपको क्वेश्चन कवर हो गया होगा। अब हम नीचे की तरफ चलते हैं, ठीक है, स्क्रीन को थोड़ा छोटा कर लेते हैं। ओके, यहाँ पे एक आपको डायग्राम वगैरह नज़र आ रही होगी, ठीक है, और इस डायग्राम में आपको कुछ बहुत ज़्यादा जो डॉट नज़र आ रही होगी, ठीक है, इतने सारे डॉट्स नज़र आ रही होगी, इसका मतलब सेलुलर इन्फिल्ट्रेशन काफ़ी ज़्यादा हुई हुई है, ठीक हो गया। अब हम पहले हम देख लेते हैं कि इसकी हिस्ट्री क्या है। हाई फीवर है, बुखार है, कफ, कफ प्रोडक्टिव है, प्रोडक्टिव कफ, इसमें स्प्यूटम आएगा और स्प्यूटम की की कलर कलर क्या है, येलोइश कलर है, स्प्यूटम येलो कलर का है। और आगे देख लेते हैं, ये निमोनिया की तरफ या टीबी की तरफ पॉइंट करता है क्योंकि यही रिस्पायरेटरी सिस्टम के होते हैं। अगर हम साइंस देखते हैं तो टेम्परेचर 37.8 थोड़ा सा हाई हुआ पड़ा है, पल्स वन जीरो थ्री मिनट्स, ये inflammation को शो कर रहा है कि inflammation के जो सिस्टमिक साइन होते हैं ना, फीवर होता है, पल्स ज़्यादा होता है, बीपी ज़्यादा होता है, रिस्पायरेटरी सिस्टम, लेकिन बीपी थोड़ा सा ड्रॉप हुआ पड़ा है, इसका मतलब हाइपोटेंसिव शॉक वगैरह, सेप्टिक शॉक हुआ पड़ा है, ठीक हो गया ये। और जो सेप्टिक शॉक होता है ना, सेप्टिक शॉक किस वजह से होता है, सेप्टिक शॉक इस वजह से होता है कि जो बैक्टीरियल प्रोडक्ट्स होती है ना, जैसे जो एंडोटॉक्सिन्स होते हैं, ये interleukin one tumour necrosis factor alpha को स्टिमुलेट करवाना शुरू कर देते हैं, तो उसकी वजह से हाइपोटेंसिव शॉक देखने को मिल सकता है। तो बीपी जब भी डाउन हुआ पड़ा है, चूँकि मैंने एंडोटॉक्सिन बोल ही दिया है तो ये कोई ना कोई बैक्टीरिया है या कोई ना कोई ग्राम पॉजिटिव या ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है। आगे चेस्ट रेडियोग्राफ में पता चला कि बाइलैटरल दोनों साइड के ऊपर पैची पल्मोनरी इन्फिल्ट्रेट है, ठीक हो गया। अब which of the following cell type is most likely to seen in greatest number in her sputum culture, ठीक हो गया। तो या तो टीबी का हो सकता है या फिर ये किसका हो सकता है, ये टी निमोनिया की वजह से हो सकता है, ठीक हो गया। तो हाई फीवर बता रहा है, कफ, येलोइश स्पूटम बता रहा है, वाइटल साइन inflammation को शो कर रहा है। और ये inflammation के कौन से साइन है? ये inflammation के सिस्टमिक साइन है। और आपको पहले बता चुका था कि inflammation के जो लोकल और सिस्टमिक साइन होते हैं एक्यूट inflammation के अंदर ज़्यादा अच्छे तरीके से आते हैं ये वाले साइन, ठीक हो गए। सारे के सारे सिस्टमिक साइंस हैं, तो ये एक्यूट के अंदर आते होते हैं एज़ कंपेयर टू क्रॉनिक, ठीक हो गया। और एक्यूट और क्रॉनिक में आपको मैंने फ़र्क बताया था, क्या फ़र्क बताया था एक्यूट और क्रॉनिक में, कि एक्यूट में न्यूट्रोफिल और क्रॉनिक के अंदर मैक्रोफेजेस आते हैं। तो मैक्रोफेजेस को आपने एक्सक्लूड कर देना और हमारा बेस्ट ऑप्शन होगा वो होगा न्यूट्रोफिल। तो हमारे इस डायग्राम के अंदर जो इतने सारे सेलुलर इन्फिल्ट्रेट थे, जो इतना ज़्यादा सेलुलर इन्फिल्ट्रेट था, ये वाले एल्वियोलाई हैं और ये जो ये वाले हैं ये सेलुलर इन्फिल्ट्रेट है। ये एक्यूट inflammation की हिस्ट्री दी है, तो ये सेल न्यूट्रोफिल होते हैं, ठीक हो गया, न्यूट्रोफिल होते हैं। और जब इनकी कफिंग होती है, मतलब जब कफ खांसी आती है ना, तो इसमें जो स्पूटम आता है, तो स्पूटम में येलोइश प्रूलेंट मटेरियल इन्हीं न्यूट्रोफिल इन्फिल्ट्रेट की वजह से आता होता है, ठीक हो गया। तो उसका बेस्ट आंसर क्या होगा? एक्यूट inflammation. किस तरह से आपने पहचाना? लोकल सिस्टमिक साइन का। दूसरे सेल्स भी देख लेते हैं, एक है Langhans giant cell. Langhans giant cell ये आपको ग्रैनुलोमेटस inflammation के अंदर देखने को मिलते हैं, स्पेसिफिकली जो टीबी की होती है ना, उसकी जो ग्रैनुलोमेटस inflammation. लेकिन ग्रैनुलोमेटस inflammation टीबी के अलावा लेप्रोसी की वजह से, साइफिलिस की वजह से, कैट स्क्रैच डिजीज़ की वजह से, सार्कोइडोसिस की वजह से, Crohn disease, inflammatory bowel disease, इसकी वजह से भी देखने को मिलता होता है, ठीक हो गया। तो ये मल्टी न्यूक्लिएटेड जाइंट सेल्स होते हैं जो असल में क्या होते हैं, मैक्रोफेजेस होते हैं, और ये ग्रैनुलोमा <clears throat> बनाते होते हैं, ठीक है, ग्रैनुलोमा के अंदर होते हैं। इन मल्टी न्यूक्लिएटेड जाइंट सेल के अंदर आपको बहुत सारा साइटोप्लाज्म देखने को मिलता है, बहुत सारे न्यूक्लियस आते हैं, क्योंकि ये न्यूक्लियस इस वजह से आए क्योंकि मल्टीपल मैक्रोफेज ने आपस में फ्यूज़ करना शुरू कर दिया, ठीक हो गया, फ्यूज़ करना शुरू कर दिया। तो ये किसके अंदर देखने को मिलती है? ग्रैनुलोमेटस inflammation के अंदर देखने को मिलती है, स्पेसिफिकली टीबी की वजह से, जिसमें आपको कैशियस नेक्रोसिस वगैरह देखने को मिलता है। और कौन कौन से सेल यहाँ पर है? मैक्रोफेजेस। मैक्रोफेजेस क्रॉनिक inflammation के अंदर आते हैं, ठीक हो गया, जिनका मेन पर्पस क्या होगा? बैक्टीरियल डेब्रिस को क्लियर कर देना फैगोसाइटोसिस के ज़रिए, जो एम वन करते हैं, और एम टू ने हीलिंग रिपेयर प्रोवाइड करना है, ठीक है। जो मास्ट सेल है, मास्ट सेल्स किस में आते हैं? मास्ट सेल्स एलर्जिक रिएक्शन में आते हैं, एनाफाइलैक्टिक रिएक्शंस में आते हैं, हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन के अंदर पार्ट लेते होते हैं। जबकि लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट किस में आते हैं? लिम्फोसाइट क्रॉनिक inflammation के अंदर आते हैं। तो आपको मैंने सारा बता दिया, लैंगरहैन किस में आए थे? ग्रैनुलोमेटस inflammation के अंदर, मैक्रोफेजेस क्रॉनिक के अंदर, टी लिम्फोसाइट भी क्रॉनिक के अंदर, mast cells allergic anaphylactic hypersensitivity reaction, और जो न्यूट्रोफिल है ये एक्यूट inflammation के अंदर आते हैं। तो इस तरह से आपने हर सेल को डिवाइड कर देना होता है। एक और चीज़ आपको बताता जाऊँ कि जो बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कुछ डिजीज़ है, कुछ डिजीज़ की जो पैथोलॉजी होती है वो inflammation की वजह से होती है। फॉर एग्जांपल एक्यूट inflammation किस में होती है, किन किन डिजीज़ के अंदर?
एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम जिसमें न्यूट्रोफिल इन्वॉल्व होते हैं, एस्थमा जिसमें इओसिनोफिल आईजी एंटीबॉडीज़ होती है, ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस इसमें एंटीबॉडीज़, कॉम्प्लीमेंट्स, न्यूट्रोफिल, मोनोसाइट सब चीज़ें आ जाती है। सेप्टिक शॉक के अंदर साइटोकाइंस आ जाती है, interleukin one, tumour necrosis factor alpha. Chronic के अंदर आर्थराइटिस, एस्थमा दोबारा आ गया, एथेरोस्क्लेरोसिस और पल्मोनरी डिजीज़। तो ये क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन को शो करते हैं। एमसीक्यू नंबर थ्री, अब इसकी हिस्ट्री को देख लेते हैं। अ फोर ईयर ओल्ड चाइल्ड, ठीक है, हाई वॉल्यूम डायरिया। तो पहला की वर्ड क्या हो गया, डायरिया काफ़ी ज़्यादा, दो दिन से उसको डायरिया है और उसकी डायरिया की वजह से डिहाइड्रेशन हो गई है, ठीक हो गया। अब इसके बाद हम देख लेते हैं और क्या क्या साइन आ रहे हैं। स्टूल के अंदर देखा गया कि एक वायरस था, क्योंकि डायरिया बैक्टीरिया की वजह से भी हो सकता है, डायरिया प्रोटोजोआ की वजह से भी हो सकता है, डायरिया वायरस की वजह से भी हो सकता है, लेकिन ये जो डायरिया था वो रोटा वायरस की वजह से था। आगे फिर उसको इंट्रावेनस फ्लूइड दिया गया जिसकी वजह से रिकवर कर गई। तो पूछ लिया कि which of the following component is found on intestinal cell and recognizes double stranded RNA of this virus to signal transcription factors that upregulate interferon production for inter for virus elimination. Okay, तो इसका सही जवाब क्या होगा? एक है कैस्पेस, एक है complement receptor, lectin, T cell receptor और टोल लाइक रिसेप्टर। तो इसका सही जवाब क्या होगा? टोल लाइक रिसेप्टर होगा, ठीक है, टोल लाइक रिसेप्टर। अब इसका होता है क्या, टोल लाइक रिसेप्टर आपके इन्नेट इम्यून सिस्टम के अंदर आते होते हैं, इन्नेट इम्यून सिस्टम के अंदर, जिनका मेन फंक्शन ये है कि माइक्रोबियल सब्सटेंस को रिकॉग्नाइज करना, किसी भी माइक्रोबियल सब्सटेंस को, चाहे वायरस के, चाहे वायरस के क्या है, चाहे वायरस का डबल स्ट्रैंडेड आरएनए है, चाहे बैक्टीरिया का डीएनए है, चाहे कोई एंडोटॉक्सिन है, उन सबको रिकॉग्नाइज कौन करता है? टोल लाइक रिसेप्टर्स, जिनको आप टी एल आर बी बोलते होते हैं, ठीक हो गया, टोल लाइक रिसेप्टर। ओके, इसी टोल लाइक रिसेप्टर ने माइक्रोबियल प्रोडक्ट को, इन सब चीज़ों को सेंस करना होता है। और इसके अलावा दूसरे रिसेप्टर्स को देख लेते हैं, जो क्या रिसेप्टर नहीं एंजाइम लिखा हुआ है। पहला है कैस्पेस। कैस्पेस आपने कहाँ पे पढ़ा हुआ था? कैस्पेस आपने पढ़ा हुआ था किसके अंदर? ये आपने पढ़ा हुआ था ये अपोप्टोसिस के अंदर कैस्पेसेस होते हैं। इसके साथ जो कैस्पेस वन है, कहते हैं कैस्पेस वन इन्फ्लेमोसोम की वजह से एक्टिवेट होता होता है। जैसे कोई बैक्टीरियल ऑर्गेनिज्म आ जाते हैं ना, तो इनकी वजह से कौन एक्टिवेट हो जाता है? इन्फ्लेमोसोम। फिर ये इन्फ्लेमोसोम कैस्पेस को एक्टिवेट कराता है, फिर ये कैस्पेस करते हैं क्या, कैस्पेस इंटरल्यूकिन वन को प्रोड्यूस करते होते हैं। Complement receptors, complement receptors inflammatory cell, neutrophil और मैक्रोफेजेस के ऊपर, डेंड्रिटिक सेल के ऊपर मौजूद होते हैं, जिनका मेन फंक्शन है कॉम्प्लीमेंट के कंपोनेंट को सेंस करना और आगे ऑप्सोनाइजेशन वगैरह भी प्रोवाइड करते हैं। लैक्टिन क्या है? लैक्टिन ये लैक्टिन पाथवे के अंदर इन्वॉल्व होती है, जो फंजाई के पॉलीसैकेराइड्स होते हैं वहाँ पर मैनोज बाइंडिंग लैक्टिन, मनान वगैरह उसको सेंस करते हैं। तो ये तो हमने कॉम्प्लीमेंट वाले चैप्टर में देखना है इम्यूनो के अंदर, ठीक हो गया। जो टी सेल रिसेप्टर्स होते हैं, टी सेल रिसेप्टर्स ने ऐसे पेप्टाइड को सेंस करना होता है जो एम एच सी के साथ कपल्ड होते हैं। जो हेल्पर ने होता है, हेल्पर ने करना होता है एम एच सी टाइप टू के साथ, और जो साइटोटॉक्सिक होता है उसने करना होता है टाइप वन के साथ, ठीक है।
ओके, तो ये हमारा सवाल हो गया कि वो कौन से होते हैं, वो होते हैं टोल लाइक रिसेप्टर्स होते हैं जिन्होंने सेंस करना होता है। फेगोसाइ अच्छा थोड़ा बहुत बताते जाऊँ कि जो फेगोसाइटोसिस होती है, तो फेगोसाइटोसिस कराने वाले जो सेल्स होते हैं वो फेगोसाइट, न्यूट्रोफिल और मैक्रोफेजेस होते हैं। अब फेगोसाइटोसिस के अंदर कुछ सीक्वेंशियल स्टेप्स होते हैं। सबसे पहले रिकॉग्निशन करनी है उस पार्टिकल की जिसको आपने इंजेस्ट करना है। रिकॉग्निशन के बाद अटैचमेंट, अटैचमेंट के बाद इनगल्फमेंट करनी है, इनगल्फमेंट के बाद फेगोसाइटिक वैक्यूल बनेगा या फेगोसोम बनेगा, फाइनली उसको माइक्रोब को किल कर देना होता है। तो इस तरह से जाके ये काम करते होते हैं। ओके, अब नेक्स्ट लास्ट एमसीक्यू देख लेते हैं आज का, वो है 72 year old man with severe emphysema. अब एम्फाइसीमा दोबारा inflammation की तरफ कुछ ना कुछ पॉइंट कर रहा है। यहाँ पर एम्फाइसीमा है, डिस्ट्रक्शन ऑफ लंग्स टिश्यू है, ठीक है, तो उसके वजह से एम्फाइसीमा की वजह से राइट वेंट्रिकुलर फेलियर हो गया। चार दिन से उसको बुखार है, फीवर, एंड उसको सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा दुश्वारी आ रही है, डिस्निया हो गया। और ये रेडियोग्राफ में देखा गया कि प्लूरल कैविटी के अंदर फ्लूइड की एकोमुलेशन हो गई है, कंसोलिडेशन नहीं, कंसोलिडेशन तो ठीक है, कंसोलिडेशन वैसे प्लूरल कैविटी में होती है, तो कंसोलिडेशन हो गई है, फ्लूइड की एकोमुलेशन हो गई है। जो फ्लूइड ऑब्टेन किया गया तो उसके अंदर जो स्पेसिफिक ग्रेविटी थी वो आपको ज़्यादा देखने को मिली थी, 1.030, बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक ग्रेविटी है। नॉर्मली स्पेसिफिक ग्रेविटी 1.0115 तक आपने चलो इतना याद रख ले, 1.005 से लेकर 1.015 तक, लेकिन ये बहुत ज़्यादा है, इसका मतलब कोई एक्सयूडेट बना हुआ है, एक्सयूडेट, ठीक है, और इसके अंदर न्यूट्रोफिल है, इन शॉर्ट एक्यूट inflammation है, ठीक हो गया। तो कहते हैं कि जो फ्लूइड की एकोमुलेशन है, एडिमा, वो किस चीज़ की वजह से हुई है, किस चीज़ की वजह से, तो इसका सही जवाब क्या होगा कि वेस्कुलर परमिएबिलिटी की वजह से फ्लूइड की एकोमुलेशन हुई है। ओके, तो एक बात आपको पता होना चाहिए कि एक्सुडेट और ट्रांसयूडेट इसमें फ़र्क क्या होता है। दोनों के दोनों एडिमाटस फ्लूइड है, दोनों एडिमा है, लेकिन जो एक्सुडेट होता है वो इंक्रीज वेस्कुलर परमिएबिलिटी की वजह से बनता है, जबकि ट्रांसयूडेट असल में प्लाज्मा का अल्ट्रा फिल्ट्रेट होता है। यहाँ पर कोई इंक्रीज परमिएबिलिटी का कोई इशू नहीं होता। जो एक्सुडेट होता है वो inflammation की वजह से बनता है, क्योंकि inflammation के अंदर ही वेजोडाइलेशन, वेस्कुलर परमिएबिलिटी ज़्यादा हो जाती है, जबकि ट्रांसयूडेट नॉन इन्फ्लेमेटरी एडिमा है, inflammation से इसका ताल्लुक नहीं होता। प्रोटीन कंटेंट एक्सुडेट में ज़्यादा होता है, फोर ग्राम पर डेसीलीटर से ज़्यादा, ठीक है, ओके, जबकि ट्रांसयूडेट में थोड़ा सा कम होता है, थ्री आलमोस्ट। फिब्रिनोजन की क्वांटिटी एक्सुडेट में ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से वो कोagulate हो जाता है। स्पेसिफिक ग्रेविटी किसकी ज़्यादा होती है? एक्सुडेट की। पीएच किसकी ज़्यादा होती है? तो वो आपको देखने को मिलती है वो ट्रांसयूडेट की देखने को मिलती है। इसके रीज़न को आप छोड़ेगा, ठीक है। सेल नॉर्मली कैसे होते हैं एक्सयूडेट में, वो सेलुलर होते हैं, यानी कहने का मतलब एक्सयूडेट में आपको सेल देखने को मिलती है, ट्रांसयूडेट में सेल बहुत ज़्यादा कम होती है, ठीक है। तो और इसके एग्जाम्पल क्या होगी एक्सयूडेट की, कि कोई पस वगैरह बनती है, फ्लूइड की एकोमुलेशन होती है पायोजेनिक इन्फेक्शन में, या फिर अगर हार्ट फेलियर हो जाता है तो उसकी वजह से ट्रांसयूडेट होगा। तो इन शॉर्ट जो फोर्सेस काम करती है स्टार्लिंग फोर्सेस, उसकी डिस्टर्बेंस की वजह से ट्रांसयूडेट बनता है, जबकि inflammation की वजह से एक्सयूडेट बनता होता है। तो आपने इसको वैस्कुलर परमिएबिलिटी को देख लेना है कि एक्सयूडेट के अंदर आपको प्रोटीन और सेल की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। स्पेशली जो हमारे पोस्ट कैपिलरी वेन्यूल्स होती है उनकी परमिएबिलिटी ज़्यादा हो जाती है, उनकी परमिएबिलिटी ज़्यादा हो जाती है। जब एक्सयूडेशन होती है ना तो एक्स्ट्रा वैस्कुलर स्पेस में प्रोटीन के कंटेंट ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। तो जो एक्स्ट्रा वैस्कुलर कोलाइड ऑस्मोटिक प्रेशर है या इंटरस्टिशियल कोलाइड ऑस्मोटिक प्रेशर है वो ज़्यादा हो जाता है, ज़्यादा प्रोटीन को एकोमुलेट करवाना शुरू कर देता है, ठीक हो गया। तो हमारा सही ऑप्शन क्या होगा, वैस्कुलर परमिएबिलिटी। तो यहाँ तक तो हमने चार एमसीक्यू को सॉल्व कर लिया और I think आपकी अच्छी खासी रिवीजन हो रही होगी inflammation की। तो अगर हो रही हो तो आपने इस वीडियो को लाइक करना है और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना है। Thanks for watching this video. अल्लाह हाफिज़।